हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Uttar Pradesh university of medical science CPNET important question पर। तो फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखे रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, ये देखिए पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी पराबैंगनी भाग में पड़ती है? आपको बताना है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी पराबैंगनी भाग में पड़ती है। ऑप्शन नंबर एक पाषाण श्रेणी, नंबर दो ऑप्शन लाइमन श्रेणी, नंबर तीन ऑप्शन बामर श्रेणी और नंबर तीन नंबर चार फुंड श्रेणी। आपको बताना है कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी पराबैंगनी भाग में पड़ती है। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है वो आंसर रहने वाला है सेकंड, यानी लाइमन श्रेणी। सेकेंड क्वेश्चन की बात करें तो प्रकीर्णित अल्फा कणों कणों का गमन पथ होता है। आपको बताना है कि प्रकीर्णित अल्फा कणों का गमन पथ कैसा होता है। ऑप्शन नंबर एक परवलयाकार, ऑप्शन नंबर सेकंड वृत्ताकार, नंबर थर्ड ऑप्शन दीर्घवृत्ताकार और नंबर फोर्थ ऑप्शन अति परवलयाकार। आपको बताना है कि प्रकीर्णित अल्फा कणों का गमन पथ क्या होता है। कमेंट बॉक्स में आप कमेंट के करके बताइए कि बताइएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही रहे जो आपको पहले से ही ऑलरेडी पता थे। तो इसका सही आंसर रहने वाला है सेकंड क्वेश्चन का फोर्थ ऑप्शन, यानी अति परवलयाकार होता है। रिडबर्ग नियतांक का एसआई मात्रक होता है। आपको बताना है कि रिडबर्ग नियतांक का एसआई मात्रक क्या होता है। ऑप्शन नंबर एक metre cube, option number second metre, option number third metre inverse और option number fourth metre square. आपको बताना है कि रिडबर्ग नियतांक का मात्रक क्या होता है। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर थर्ड रहने वाला है, रिडबर्ग नियतांक का एसआई मात्रक मीटर इनवर्स होता है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो मूल ऊर्जा स्तर व एनवी ऊर्जा स्तर के बीच संभव अवशोषण संक्रमणों की संख्या होती है। आपको बताना है कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर। मूल ऊर्जा स्तर व एनवी ऊर्जा स्तर के बीच संभव अवशोषण संक्रमणों की संख्या होती है। नंबर एक option N minus one by two, number second option N, number third option N into N minus one upon two, number fourth option N minus one. सही आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। क्वेश्चन नंबर फोर आपके लिए होमवर्क है, आप कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताइएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की अगर बात करें तो एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग होगा। आपको बताना है कि एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग क्या होता है। ऑप्शन नंबर एक N H upon two pi, option number दो N square N square H upon two pi, option number third N H upon four pi और option number fourth N H upon eight pi. आपको बताना है कि एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कोणीय संवेग कितना होता है। तो इसका जो सही आंसर रहने वाला है ऑप्शन नंबर एक N H upon two pi. Option number क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, किसी परमाणु के आकार की कोटि होती है। आपको बताना है कि किसी परमाणु के आकार की कोटि कितनी होती है। ऑप्शन नंबर एक एक फर्मी, ऑप्शन नंबर सेकंड एक एनम, ऑप्शन नंबर थर्ड एक माइक्रॉन और ऑप्शन नंबर फोर्थ एक एंगस्ट्रॉम। आपको कमेंट बॉक्स में यही बताना है कि एक फर्मी कितने मीटर के बराबर होता है। ये आपका होमवर्क है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। ऑप्शन नंबर सिक्स का जो सही आंसर रहने वाला है, किसी परमाणु के आकार की कोटि एक एंगस्ट्रॉम होती है, यानी ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका सही रह, रहने वाला है। नंबर सेवन क्वेश्चन की बात करें, पाचन व फुंड श्रेणियों में श्रेणियां कौन से क्षेत्र में पाई जाती हैं? आपको बताना है कि पाचन श्रेणी व फुंड श्रेणी कौन से क्षेत्रों में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर एक दृश्य क्षेत्र, ऑप्शन नंबर दो अवरक्त क्षेत्र, ऑप्शन नंबर थर्ड पराबैंगनी क्षेत्र और option number fourth none of these. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सही आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर सेकंड रहने वाला है, यानी इंफ्रारेड अवरक्त क्षेत्र में पाचन व फुंड श्रेणियाँ पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर क्वेश्चन नंबर एट की अगर बात करें तो प्लांक नियतांक यानी स्मॉल एच का मान होता है। आपके लिए होमवर्क है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि ए आठवां क्वेश्चन का सही आंसर क्या है। नौवें क्वेश्चन की बात करें तो हाइड्रोजन परमाणु की बामर श्रेणी की आवृत्ति का समीकरण है। आपको बताना कि हाइड्रोजन हाइड्रोजन परमाणु की बामर श्रेणी का समीकरण क्या है, आवृत्ति का समीकरण क्या है। ये आपके लिए होमवर्क है, आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आठवां क्वेश्चन और नौवां क्वेश्चन का कौन कौन सा ऑप्शन सही है। क्वेश्चन नंबर अगर टेन की बात करें तो रिडबर्ग नियतांक की बीमा होती है। आपको बताना है कि रिडबर्ग नियतांक की बीमा क्या होती है, बहुत सारे स्टूडेंट जानते भी होंगे। तो ऑप्शन नंबर इसका थर्ड बिल्कुल ठीक है, M zero L zero T inverse इसकी सही बीमा होती है। नंबर ग्यारह क्वेश्चन की बात करें तो कौन सी श्रेणी हाइड्रोजन परमाणु के उत्सर्जन व अवशोषण दोनों में प्राप्त है। आपको बताना है कि उत्सर्जन हो या अवशोषण हो, हाइड्रोजन परमाणु की कौन सी श्रेणी दोनों में होती है। हाइड्रोजन परमाणु कौन सी श्रेणी हाइड्रोजन परमाणु के उत्सर्जन व अवशोषण दोनों में प्राप्त होती है। ऑप्शन नंबर एक Lyman, option number second Pfund, option number third Balmer और ऑप्शन नंबर फोर्थ पाश्चन। आपको बताना है कि अवशोषण और उत्सर्जन में कौन सी श्रेणी पाई जाती है। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो सही आंसर रहने वाला है वो लाइमन यानी ऑप्शन नंबर एक सही रहने वाला है। इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल है, आपको बताना है इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल क्या है। बहुत सारे स्टूडेंट जानते हैं, इसका सही आंसर रहने वाला है सेकंड यानी पॉजिट्रॉन इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल है। ऑप्शन क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें तो हाइड्रोजन परमाणु के आनंद के लिए न्यूनतम ऊर्जा होती है। ऑप्शन नंबर एक तेरह दशमलव आठ E V, option number second तेरह दशमलव छः E V, option number third तेरह दशमलव दो E V, option number four तेरह दशमलव चार ई वी इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो आपको बताना है इसका सही आंसर क्या है, ये आपके लिए होमवर्क है। रिडबर्ग नियतांक आर का मान होता है, आपको बताना है कि रिडबर्ग नियतांक आर का मान कितना होता है। क्वेश्चन नंबर जो चौदहवें का सही आंसर रहने वाला है वो ऑप्शन नंबर एक रहने वाला है, यानी one point zero nine seven into ten to power seven metre inverse इसका सही आंसर रहने वाला है। नाभिक की त्रिज्या की कोटि होती है, ये आपके लिए होमवर्क है, आप कमेंट बॉक्स में इसका सही आंसर बताइएगा।